Kaise Bane Vinamra Jeevan ke Maalik, राष्ट्रसंत पूज्य श्री Lalitprabhji का मार्गदर्शन।
अपनी जिंदगी की गाड़ी में विनम्रता का ग्रीस लगाते रहिए, अपने परिवार की गाड़ी में विनम्रता का ग्रीस लगाते रहिए, ताकि हमेशा घर में प्रेम और मिठास घुला हुआ रहे। घर में बड़ा वो नहीं होता जो उम्र में बड़ा होता है, घर में बड़ा वो भी नहीं होता जो पैसा ज्यादा कमाता है, पर याद रखना घर में बड़ा वो होता है जो वक्त आने पर घर को एक रखने के लिए, झुकने के लिए तैयार होता है। वो आदमी घर में सबसे बड़ा होता है। अरे याद रखो, कैरी जब तक कच्ची होती है तब तक अकड़ी रहती है, और जब तक अकड़ी रहती है तब तक कच्ची भी होती है, और न केवल कच्ची होती है अपितु तो खट्टी भी होती है। लेकिन जैसे जैसे कैरी रस से भरती है और जैसे जैसे वो आम बनना शुरू होती है, अगर आपने देखा हो कच्ची कैरी हमेशा अकड़ी हुई रहती है और पका हुआ आम धीरे धीरे झुकना शुरू हो जाता है। जैसे जैसे कैरी झुकती है वैसे वैसे रस से भरती है, और जैसे जैसे झुकती है वैसे वैसे मिठास से भरनी शुरू हो जाती है। अहंकार पहला काम करता है, आदमी को हमेशा नीचे की तरफ ले जाता है। जब भी आदमी का अहंकार जगेगा, हमेशा दूसरों को नीचे की तरफ, अपने आप को नीचे की तरफ लेके जाएगा और नीचे वाले लोगों के प्रति अहंकार जगेगा। ऐसा हुआ, एक व्यक्ति दुकान से घर पहुंचा, रात के साढ़े आठ नौ बजे खाना खाने बैठा। मम्मी ने लाकर खाना परोसा, बेटे ने कौर तोड़ा रोटी का, मुंह में डालने लगा। पास में ही कटोरी में कड़ी थी, उसने अपना कौर कड़ी में भी डाला, तो देखा कड़ी बिल्कुल पानी की तरह पतली पतली थी, बिल्कुल पानी की तरह पतली पतली। उसने कहा, मम्मी यार क्या बात करती हो, क्या खाना बनाया है, चालीस साल हो गए तुम्हें खाना बनाते बनाते, अभी तक खाना बनाना नहीं आया, क्या पानी जैसी पतली पतली कड़ी बनाई है। मम्मी ने धीरे से कहा, बेटा धीरे बोल, मैंने नहीं बनाई, तेरी पत्नी ने बनाई है। ओह, और तब वो जोर से बोला, मम्मी <laughs> कड़ी पतली तो है पर स्वादिष्ट बहुत है। आदमी का ईगो का नियम होता है, वो हमेशा नीचे की तरफ बहता है, कभी ऊपर की तरफ नहीं बहता। व्यक्ति पहला काम करे अपनी जिंदगी में, और वो है कि अपने जीवन में अहंकार को हमेशा गो करे, ईगो को हमेशा गो करे। आदमी को पहला अहंकार होता है अपने रूप का अहंकार। किसका अहंकार? जिसके कारण व्यक्ति विनम्र नहीं हो पाता, जिसके कारण व्यक्ति व्यवहारशील नहीं हो पाता, जिसके कारण व्यक्ति दूसरों के दिलों में अपनी जगह बन सके ऐसा प्रेम भरा व्यवहार नहीं कर पाता। आदमी के जीवन की सबसे पहली कमजोरी होती है उसके शरीर में आया सौंदर्य। मैं जरा सुंदर हूं, मैं टनाटन हूं, मैं चकाचक हूं। जो आदमी ज्यादा पैसे वाला होता है उसके पांव जमीन पे नहीं टिकते, और जो महिला ज्यादा सुंदर होती है उसके पांव जमीन पे कभी नहीं टिकते। व्यक्ति को पहला अहंकार होता है सुंदरता का अहंकार। मैं बड़ा चकाचक, मैं बड़ी खूबसूरत, मैं बड़ी मस्त हूं, मैं बड़ी चकाचक हूं। मुझे जरा एक बात बताइए, आप में से कौन-कौन है जो कभी शमशान घाट गए हैं? हाथ खड़ा करो तो। इतने लोग गए हैं और ताज्जुब की बात है सबके सब वापस भी आ गए हैं। शायद खुद नहीं कोई किसी को लेकर गए होंगे। और अगर आप शमशान घाट किसी को लेकर गए हैं तो आपको यह भी पता है, आपने कभी किसी काले आदमी का अंत्येष्टि संस्कार किया है? मैं आज तक दरअसल कभी शमशान नहीं गया। जन्म लेने के बाद कभी शमशान जाने का काम नहीं पड़ा। दस साल का महाराज बन गया, जिंदगी में किसी का अंत्येष्टि संस्कार करने का काम नहीं पड़ा। और मैं अपने पिता से रोज कहता भी था, बाबजी बचपन में संत बन गया, किसी के अंतिम संस्कार का काम नहीं पड़ा, किसी के अंत्येष्टि का काम नहीं पड़ा, किसी को मैंने आज तक अंतिम संस्कार न कर पाया। मेरे पिताजी रोज कहते थे, बेटा तेरा जन्म मुर्दों को फूंकने के लिए नहीं हुआ है, जो जिंदे लोग मुर्दे बन रहे हैं उनमें प्राण फूंकने के लिए हुआ है। और तब से लेकर आज तक लोगों में प्राण फूंक रहा हूं, मुर्दों में नहीं, जिंदे लोगों में प्राण फूंक रहा हूं। और अगर अपन ने किसी का अंत्येष्टि संस्कार किया हो तो पता है, सांवला आदमी का, काले आदमी का अंत्येष्टि संस्कार किया, उसकी राख कैसी हुई? किसको खड़ा करूं? कौन खड़ा होगा बताने के लिए कि राख कैसी हुई? हम्म, ओम जी उबा हुआ तो। आप कभी शमशान घाट गए हैं ना? कितनी बार हैं? गिना नहीं, दस बीस बार तो पक्का गए होंगे, ठीक है ना?
पक्का पक्का।
और उठाने में?
उठाने में भी कमी है।
अच्छा जरा बताओ, अपन उठाने में क्यों जाते हैं किसी के? जरा बताओ तो, अपन किसी के उठाने में क्यों जाते हैं?
शांति के लिए,
किसके लिए?
आत्म शांति के लिए, सामने वाले के।
किसके, खुद की कि सामने वाले की? सामने वाले की। अगर सामने वाले की आत्म शांति के लिए जाते हैं, मैं आपको बताऊं लोग उठाने में कैसे जाते हैं। पहले लोगों को एक बहुत अच्छी चीज आती है, मैं भी अब सीखने की कोशिश कर रहा हूं, वो है चेहरे का गियर चेंज करना। जैसे कार का गियर चेंज करते हैं ना लोग, ऐसे चेहरे का भी गियर चेंज करते हैं। बाहर रहेंगे, उठाने में जैसे गए हैं, मैं कई बार देखा करता हूं लोग उठाने जाते हैं, बाहर खड़े, और साहब क्या है, अरे वाह वाह वाह, अरे उसका क्या हुआ, अरे वो अभी तक आई नहीं, अरे यार वो तो यार समाज में वो क्या अध्यक्ष बना, बिल्कुल काम का आदमी नहीं है, अरे वो मंत्री तो, सारी बातें चलती रहेंगी। और जैसे अंदर जाएंगे गियर चेंज, बिल्कुल ही गंभीर होके वापस बाहर आएंगे, फिर वही गप्पे। लोग पता है उठाने में क्यों जाते हैं? इसलिए नहीं जाते कि सामने वाले के प्रति आपके मन में कोई शोक के भाव है। लोग उठाने में इसलिए जाते हैं ताकि मेरा कभी उठाना हो तो लोग आ जाएं, बाकी किसको मतलब है किसी के जाने का। कभी मेरा उठाना हो तो लोग आते रहे, लोग इसलिए उठाने में जाते हैं, बाकी उठाना उठाने से लोगों को किसी को लेन देन नहीं है। जीवन का सत्य का पाठ ये समझ लो, जो, जो लोग अपने जीवन में अपने रंग और रूप का अहंकार करते हैं, जीवन भर का ये पाठ समझ लो। काला आदमी जलता है, जीते जी रंगों का फर्क होता है, पर मरने के बाद काला आदमी जलता है तो भी उसका राख का रंग वही होता है। और गोरा गट उसकी राख तो गोरी गट होती होगी ना, उसकी राख भी एक जैसी होती है। राख के स्तर पर जाकर दोनों का स्वरूप एक जैसा हो जाता है।